Good morning to all of you and welcome back to my classes. I am doctor ASHOK YADAV. Krishna Magnet Mind में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। हम लोग बात कर रहे हैं Food Nutrition Hygiene, एक अनिवार्य विषय के रूप में जो स्टेट के सभी यूनिवर्सिटीज़ में एक समान पाठ्यक्रम के रूप में जाना जाता है। B.Sc, B.A और B.Com पार्ट वन के सभी स्टूडेंट के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिलेबस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है जो करीब करीब सब जगह एक समान पाठ्यक्रम के रूप में है। प्रीवियस वीडियो सेगमेंट्स में हम लोगों ने टोटल फोर्टी क्वेश्चंस को देख लिया था। आज आइए फोर्टी वन से हम लोग क्वेश्चन को देखेंगे और देखते हैं क्या है कुछ खास इसमें। सबसे पहले हम देखते हैं फोर्टी वन क्वेश्चंस के रूप में sugar is found in sufficient quantity, sugar पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। पहला ऑप्शन है मिल्क, दूसरा है ऑरेंज, तीसरा है शुगर केन, चौथा है ग्रेप्स। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो होता है शुगर केन, अर्थात सुक्रोज की सबसे अधिक मात्रा जो पाई जाती है वो गन्ने में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? गन्ना में पाई जाती है। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आइए बात करते हैं question number forty two. The main carbohydrates easily digested by a newborn is. एक नवजात द्वारा आसानी से पचने वाला मुख्य कार्बोहाइड्रेट को, अगर एक न्यू बॉर्न बेबी है, एक नवजात शिशु है, तो उसमें कौन सा चीज़ बड़े आसानी से पच जाता है? पहला है ग्लूकोज, दूसरा है लैक्टोज, तीसरा है फ्रक्टोज, चौथा है सुक्रोज। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी सही होगा, लैक्टोज। ये जो लैक्टोज होता है ये क्या होता है? ये मिल्क में पाया जाता है, दूध में पाया जाता है। चूँकि न्यू बॉर्न बेबी जो होता है अपने माँ का ब्रेस्ट फीडिंग करता है, दूध पीता है, इसलिए दूध में जो lactose in the form of the sugar होता है उसको आसानी से पचा सकता है। तो एक न्यू बॉर्न बेबी जो नवजात शिशु होता है उसमें आसानी से कौन सा कार्बोहाइड्रेट पच जाता है? लैक्टोज। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आइए बात करते हैं question number forty three. The high fat content, वसा की अधिक मात्रा किस में पाई जाती है? पहला ऑप्शन है बटर, दूसरा है पनीर, तीसरा है सोयाबीन, चौथा है स्वीटेबल। तो जो क्वेश्चन पूछा गया इसमें कह रहा है सोया की अधिक, वसा की अधिक मात्रा किसमें पाई जाती है? मक्खन, पनीर, सोयाबीन, उपयुक्त तो सभी। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उपर्युक्त सभी। अर्थात मक्खन में भी क्या पाया जाता है? फैट्स पाया जाता है। पनीर में भी क्या पाया जाता है? इमल्सीफाइड फैट पाया जाता है। सोयाबीन में भी फैट्स के कंटेंट पाए जाते हैं, लगभग उन्नीस सौ बीस परसेंट सोयाबीन में भी फैट पाया जाता है। तो इस प्रकार से इसमें उपर्युक्त सभी ऑप्शन नंबर डी सही होगा। वसा की मात्रा इन तीनों में पाई जाती है। आइए बात करते हैं question number forty four. Calorie energy form from the gram of fat, अर्थात कह रहा है कि एक ग्राम फैट में कैलोरी एनर्जी कितनी होती है, कितनी ऊर्जा होती है, एक ग्राम फैट में कितने कैलोरी ऊर्जा होती है। पहला ऑप्शन है दो, दूसरा है चार, तीसरा है सात और चौथा है नौ। तो हम बता दें बच्चों आपको, इसको आप रिमार्क कर लेंगे कि एक ग्राम फैट के ब्रेकडाउन होने से, एक ग्राम फैट के ब्रेकडाउन होने से नौ किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है। कितना? नौ किलो कैलोरी ऊर्जा जो होती है एक ग्राम फैट के ब्रेकडाउन होने से मिलती है। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि एक ग्राम अगर फैट ब्रेकडाउन होता है तो उसमें नौ किलो कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है, बनती है। ठीक, आइए बात करते हैं question number forty five, an adult needs fat. एक वयस्क को वसा की मात्रा, वसा की आवश्यकता होती है। एक वयस्क को वसा की आवश्यकता होती है। पहला है बीस ग्राम, दूसरा है चालीस ग्राम, तीसरा है पच्चीस ग्राम और चौथा है तीस ग्राम। तो आप इसको रिमार्क कर लेंगे, एक वयस्क मनुष्य के लिए पर डे तीस ग्राम फैट की आवश्यकता होती है। कितने ग्राम? तीस ग्राम वसा की आवश्यकता होती है। एक वयस्क मनुष्य के लिए प्रतिदिन तीस ग्राम फैट की आवश्यकता होती है और तीस ग्राम फैट का मतलब होता है दो चम्मच, दो चम्मच उसको फैट लेना होता है प्रतिदिन, ठीक। इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आइए बात करते हैं question number forty six, which disease is caused due to the lack of fat. Fat की कमी से कौन सी बीमारी होती है? पहला स्कर्वी, दूसरा है रिकेट्स, तीसरा है मेरास्मस और चौथा है फाइनोडर्मा। तो इसमें सही ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। Phrynoderma it is a type of the dermatitis, ये एक प्रकार की स्किन डिजीज होती है और जिसमें स्किन जो होता है बहुत मोटा बन जाता है, गुदादार बन जाता है, जगह जगह पर गो-, आ, बिल्कुल इकट्ठा हो जाता है ना, रफ एंड टफ हो जाता है। तो इस फाइनोडर्मा क्या है, it is a type of the skin disease, it is a type of the dermatitis और ये किसके होता है, due to the deficiency of the fat. Fat की कमी से, वसा की कमी से स्किन का प्रॉब्लम जो होता है उसको हम फाइनोडर्मा कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आइए बात करते हैं question number forty seven, approximately what percentage of fat is in peanuts. एक मूंगफली में लगभग फैट की कितनी मात्रा पाई जाती है? क्वेश्चन कहा गया है मूंगफली में लगभग कितने प्रतिशत वसा होती है। पहला है थर्टी परसेंट, दूसरा है फोर्टी परसेंट, तीसरा है फिफ्टी परसेंट और चौथा है सिक्सटी परसेंट। इसमें सही ऑप्शन सी होगा, फिफ्टी परसेंट पाया जाता है। एक मूंगफली में जो वसा की मात्रा होती है वो पचास परसेंट होती है। कितनी होती है? पचास परसेंट वसा की मात्रा देखने को मिलती है पीनट्स में, अर्थात मूंगफली में। आइए बात करते हैं question number forty seven, sorry forty eight, organic compound is, कार्बनिक यौगिक है। पहला ऑप्शन है फैट, दूसरा है एनर्जी, तीसरा है कार्बोहाइड्रेट और चौथा है लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अर्थात जो वसा होता है बच्चों ये कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होता है। क्या होता है ये? कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है। होता तो कार्बोहाइड्रेट्स भी है, लेकिन यहाँ सूटेबल ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा। फैट जो होता है वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के रूप में जाना जाता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आइए बात करते हैं question number forty nine, overweight person, ज़्यादा मोटे व्यक्ति को क्या होता है? पहला है डायबिटीज़, दूसरा है मेरास्मस, तीसरा है क्वाशरकोर, चौथा है मालन्यूट्रिशन। तो बच्चे जो ओवरवेट, जो ओबेसिटी का शिकार हो जाता है उस पेशेंट में डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो जाती है, मधुमेह की बीमारी हो जाती है, जिसको हम हाइपरग्लाइसीमिया कहते हैं। हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा थ्रेशोल्ड वैल्यू से ज़्यादा हो जाती है, है ना। कितना हो जाता है? थ्रेशोल्ड वैल्यू से भी ज़्यादा हो जाता है हमारे बॉडी में, हमारे ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तो ऐसे पेशेंट को हम डायबिटिक पेशेंट कहते हैं और उस बीमारी को हम हाइपरग्लाइसीमिया भी कहते हैं, ठीक। तो ये किसकी वजह से होता है? ओबेसिटी की वजह, ओवरवेट की वजह से। ज़्यादा मोटा, मोटापा जो होता है वो मधुमेह का कारण बन जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आइए बात करते हैं question number fifty, The main source of energy, ऊर्जा प्राप्त करने का मुख्य साधन है। पहला है वाटर, दूसरा है फैट, तीसरा है हंगर, चौथा है नन ऑफ द सुइटेबल। तो जो एनर्जी प्राप्त करने का मुख्य साधन होता है बच्चों वो होता है फैट, वसा। वसा हमको बहुत ज़्यादा एनर्जी देती है। एनर्जी हमारे, हमारे फूड कंपोनेंट में दो ऐसे कंपोनेंट होते हैं, दो ऐसे कंटेंट्स होते हैं जिनसे हमको एनर्जी मिलती है, वो है कार्बोहाइड्रेट और फैट। लेकिन कार्बोहाइड्रेट हमको रिकरेंट एनर्जी देती है, लेकिन कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा एनर्जी कौन देती है? वसा देती है। ठीक, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ठीक, आइए बात करते हैं question number fifty one. In fat soluble, वसा में घुलनशील है। तो वसा में घुलनशील कौन होता है? पहला है ईथर, दूसरा है वाटर, तीसरा है कार्बन टेट्राक्लोराइड और चौथा है क्लोराइड। तो इसमें सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर ए, ईथर जो होता है ये वसा में घुलनशील होता है, है ना। तो वस-, वसा में घुलनशील कंटेंट कौन है? ईथर। ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, है ना। When was vitamin K discovered? Vitamin K कब डिस्कवर्ड किया गया था, कब खोजा गया था? तो इसमें ऑप्शन जो होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा, 1933। वैसे एक्चुअली बच्चों इसको 1930 में खोजा गया था, लेकिन इसमें 1930 ऑप्शन नहीं है, इसलिए आप 1933 ऑप्शन से आ, सही करेंगे। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा, विटामिन के की खोज 1933 में हुई है, है ना। आइए बात करते हैं question number 57, how do vitamin makes our body? Vitamin हमारे शरीर को कैसा बनाता है? तो विटामिन हमारे शरीर को बच्चों कैसा बनाता है? बिल्कुल स्वस्थ बनाता है। तो इसमें ऑप्शन क्या होगा? हेल्दी। विटामिन हमारे शरीर को क्या करता है? हेल्दी बनाता है, ठीक ना। ठीक, तो विटामिन की बहुत सूक्ष्म मात्रा ही हमारे लिए ज़रूरी होती है, लेकिन ज़रूरी एसेंशियल है, क्योंकि हमको विटामिन लेना होता है और विटामिन ही हमारे शरीर को कैसा करता है? स्वस्थ बनाता है, चुस्त दुरुस्त बनाता है। तो इसलिए हमको विटामिन रोज़ लेना चाहिए। आइए बात करते हैं question number 58, vitamin A is most found in. Vitamin A की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। पहला है लीवर, दूसरा है कैरेट, तीसरा है टमाटो और चौथा है ऑयल। तो विटामिन ए की प्रचुर मात्रा जो होती है बच्चों वो किस में पाई जाती है? गाजर में पाई जाती है, कैरेट में पाई जाती है। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ठीक ना। आइए बात करते हैं question number 59, obtained from the ray of the sun. सूर्य की किरण में, किरण से क्या प्राप्त होता है? तो सूर्य की किरण से बच्चों हमको विटामिन डी प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? Vitamin D. तो विटामिन डी एक ऐसा सोर्स है जो किससे प्राप्त होता है? सनलाइट से। हमको प्रतिदिन सनलाइट लेना चाहिए जिससे हमको विटामिन डी की कमी न होने पाए, और ये विटामिन डी हमारे हड्डियों को मजबूत करता है, ठीक ना। तो विटामिन डी की बहुत आवश्यकता होती है और ये कहाँ से मिलती है? सूर्य के किरणों से मिलती है। तो इसमें विटामिन ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आइए बात करते हैं question number sixty, where is the most vitamin C found? सर्वाधिक विटामिन सी की मात्रा कहाँ पाई जाती है, किस में पाई जाती है? पहला है आंवला, दूसरा है नींबू, तीसरा है आम, चौथा है पपीता। तो इसमें सही ऑप्शन होगा नींबू, अर्थात लेमन में सबसे अधिक विटामिन सी की मात्रा पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? लेमन। विटामिन सी की मात्रा नींबू में पाई जाती है। आइए बात करते हैं question number sixty one, vitamin B two is called. पहला है थायमिन, दूसरा है राइबोफ्लेविन, तीसरा है नाइसिन और चौथा है ट्रिप्टोफेन। तो विटामिन बी टू को हम क्या कहते हैं बच्चों? राइबोफ्लेविन के नाम से जाने जाते हैं, है ना। तो कुल मिला के आप जितने भी विटामिन हैं उनका रासायनिक नाम जरूर याद करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता हो आता है यहाँ से। तो आप विटामिन और विटामिन के रासायनिक नाम जरूर याद कर लीजिए। तो विटामिन बी टू को क्या कहते हैं? राइबोफ्लेविन के नाम से जानते हैं। इस प्रकार से विटामिन वो ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
आइए बात करते हैं question number sixty two, amount of water expelled from the skin per day, त्वचा से प्रतिदिन कितनी मात्रा जो है वो निष्कासित होती है। तो पहला है 800 एम एल, दूसरा है 900 एम एल, तीसरा है 500 एम एल, चौथा है 300 एम एल। तो बच्चों प्रतिदिन हमारे त्वचा से जो है 800 एम एल क्या होती है, वाटर जो होती है एक्सपेल्ड आउट कर दी जाती है, बाहर निकाल दी जाती है। तो स्किन के माध्यम से जो, क्योंकि स्किन भी हमारा क्या है, एक प्रकार का एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, एक प्रकार से उत्सर्जी अंग होता है, और इस स्किन से प्रतिदिन हमारे शरीर से 800 एम एल वाटर क्या होता है, एक्सपेल आउट हो जाता है, निकल जाता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर एक सही है कि त्वचा से प्रतिदिन कितने एम एल पानी बाहर निकलती है, 800 एम एल पानी बाहर निकलती है। आइए बात करते हैं question number sixty three, water body, water body temperature, जल शरीर में तापमान को क्या करता है, अर्थात जल जो है हमारे शरीर में तापक्रम को क्या करता है। तो हाँ, जल जो होता है हमारे शरीर में तापमान को कंट्रोल करने का काम करता है, नियंत्रित करने का काम करता है। तो हमारे शरीर में जितने ज़्यादा जल बना रहेगा वो हमारे जो, हमारा जो अंदर का टेम्परेचर है उस टेम्परेचर को क्या करता है, कंट्रोल करता है, उसको बाहर नहीं जाने देता है। इसलिए जल हमारे शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाना चाहिए। तो जल क्या करता है, हमारे शरीर के तापमान को क्या करता है, नियंत्रित करता है, कंट्रोल करने का काम करता है। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आइए बात करते हैं question number sixty four, decreased how much water in the body can casual death, अर्थात हमारे शरीर में जल की कितनी मात्रा कम हो जाए कि डेथ हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। तो शरीर में कितना जल कम हो जाने से मृत्यु हो सकती है, तो हमारे शरीर में अगर 20 परसेंट पानी रह जाएगा, कितना परसेंट, 20 परसेंट पानी अगर हमारे शरीर में रह जाएगा तो हमारा डेथ हो जाता है, है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर पानी डिहाइड्रेट हो गया हमारे शरीर से और बीस परसेंट पानी अगर बाकी, बाकी रह गया तो समझिए उस पेशेंट का डेथ हो जाएगा। इसलिए हमारे शरीर से पानी बाहर नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि जल ही जो होता है हमारे शरीर के तापमान को क्या करता है, नियंत्रित करने का काम करता है। और साथ ही साथ जो जल होता है ये एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट होता है जो हमारे सभी फूड कंपोनेंट के साथ हमारे वाटर को डिसॉल्व करने का काम करता है, सॉरी हमारे ब्लड को भी क्या करता है, बिल्कुल डाइल्यूट करने का काम करता है और सब चीज़ उसी में डिसॉल्व होते हैं। तो ब्लड जो वाटर होता है एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट होता है, साथ ही साथ हमारे बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम करता है, कंट्रोल करने का काम करता है। इसलिए हमारे शरीर में बीस परसेंट से कम अगर पानी हो जाएगा तो हमारा डेथ हो जाएगा। इसमें ऑप्शन नंबर ए सही है। आइए बात करते हैं question number sixty five, percentage of the water in the body, हमारे शरीर में जल का प्रतिशत मात्रा कितना होना चाहिए। तो आप इसको रिमार्क कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे शरीर में जल की प्रतिशत मात्रा कितना होना चाहिए, साठ से सत्तर परसेंट। अगर हमारे शरीर में कितना परसेंट मात्रा होता है जल का, साठ से सत्तर परसेंट जो जल होता है वो हमारे शरीर में पाया जाता है। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर डी सही है। उम्मीद है बच्चों आज का वीडियो लेक्चर, आपका जो लेक्चर है आज का, वो आपके लिए बहुत ही सूटेबल रहा होगा, बहुत ही हेल्पफुल है। इस प्रकार से बच्चों हम आपको अगले नेक्स्ट वीडियो में भी नेक्स्ट बीस क्वेश्चंस लेकर आएंगे। आ, अगर बच्चे हमारे नए व्यूवर्स हों तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने यार दोस्तों में, जिससे उनकी भी तैयारी सुचारू रूप से चल सके। किसी प्रकार का कोई सुझाव हो, किसी प्रकार से कोई आपको और वीडियो मंगाना है तो आप कमेंट बॉक्स में जाएँ और कमेंट बॉक्स में टाइप करें। बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, जिससे हमारी जो नए नोटिफिकेशन है वो आपके पास तक पहुँचते रहें। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेगमेंट के साथ, तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।